जी, क्योंकि मेरी तो बात 6 दिन से जीवन से हो रही है, सरीर से हो यहीं नहीं रही है। तो मेरी बात 6 दिन से किस से हो रही है जीवन से हो रही है शरीर से नहीं हो रही है है तो उससे पता जलता कि आप भी यहीं पर हैं शरीर को चेक करते हैं तो पता जलता आप भी यहीं पर हैं चलिए बढ़िया तो देखिए एक रचना क्रम है जो यहां अभी लिखा था यहां भी लिखा था उसी को मैं होरिजेंटल लिखता हूँ अस्तित्यों में क्या है जीवन है और परमाडू है जिसको हम परमाडू बोलते हैं मतलब जीवन है और यह जो पदार्थ वगेरा है इनकी मुझे लिकाई क्या है परमाडू है तो परमाडू दो तरह के होते हैं एक अजीड होते हैं एक भूखे होते हैं अजीड यानि जो अपने में से कुछ निकालना चाहते हैं और भूखे मतलब अपने में कुछ समाना चाहते हैं ये निकाल के त्रिप्त होता है और वो समा के त्रिप्त होता है इनकी सारी आत्रा त्रिप्ति की तरफ ही है परमाडू की आत्रा क्या है त्रिप्ति की तरफ है तो ऐसे परमाडू है और जीवन है तो परमाडू का क्या कारकम है परमाडू से अडू बनता है अडू से अडू रचित पिंड अडू रचित पिंड और इसके आगे परमाडू और पानी के संयोग से प्राण कोसा बनती है प्राण कोसा से आगे की रचना पेण पोधे है पेण पोधे से आगे की रचना पसू पक्छी सरीर है पसू पक्छी सरीर से आगे की रचना मानव सरीर है अभी तक इतना ही रचना इस धर्ती पर या मानव जो और धर्तियों पे गया तो इतना ही रचना अभी तक देखा है तो आप देखिए धर्ती जब बिल्कुल ही आविक्सित रही होगी तब भी परमाडू तो रहे ही होंगे हाँ जी परमाडू रहे होंगे फिर परमाडू से अडू बने अडूरा चित्पिंड बने जो बहुत सारे बनी गए पहाड पहाड पत्थर मिट्टी हवा और मडी और धातू यह सारे क्या है यह सब पदार्थी हैं परमाडू से भी बने हैं यह थंड़ा है पानी तो रचित्पिंड बने पिंड का मतलब मिट्टी बना पत्थर बना मडी बना धातू बना यह सब पिंड ही है ऐसा बन गया फिर आगे की रचना इस धर्ती पर क्या हुई तो परमाडू और पानी के सहयोग से प्राणकोसा बनी अब देखिए रचना करम धर्ती पर रचना करम क्या हो रहा है पानी बरसात हुआ तो गड़ों में पड़ा रहा धीरे धीरे कोशिका बनी कोशिका बनी तो पहले छोटी बनस्पतिया बनी फिर उत्सो पूर्वक स्वता अस्तित्यों में सोध होते हुए पेड़ पौधे बने पेड़ पौधों के जब पत्ते और तने और पेड़ सड़े गले सड़ गल के जब वो मिठी के संपर्क में आए तो उसमें से कीट पतंगे मुनगे पैदा हो गए कीट पतंगे मुनगे यह पैदा हुए यह क्या है यहां से जीवावस्था की शुरुवात होती है फिर आगे चलके जीव जन्तु शरीर बन गए पसुपक्षी शरीर और अंत में मानों शरीर बना और अभी तक इस धर्ती पे मानों शरीर से आगे की रचना नहीं है अब ध्यान दीजिए अस्तित्तों में हो क्या रहा है अस्तित्तों में आज तक हुआ क्या है ध्यान दीजिए क्या चीज उपलब्द था परमाडू उपलब्द था और जीवन उपलब्द था जीवन कैसे शरीर को चलाएगा जिस सरीर में मेधस होगा जीवन कैसे सरीर को चलाएगा जिस सरीर मेधस होगा तो अस्तित्यों में आप देखेंगे जो विकास हुआ है विकास पेण पौधे सरीर से होते हुए पसुपक्षी सरीर तक हुआ है इनमें मेधस है अब ये जीवन इन सरीर को चलाता है तो अस्तित्यों में जीवन भी था परमाडू भी था लेकिन एक रचना क्रम में एक समय ऐसा आया कि पसुपक्षी सरीर बने जिससे कि ये जीवन इस सरीर को चला सके अब इस सरीर को चलाया तो एक सरीर को चलाया दूसरे सरीर को चलाया तो छोटे बड़े सरीर ऐसे ऐसे चलाते चलाते ये लगा कि वो सरीर इस जीवन के अनकूल है नहीं है मतलब इस जीवन में क्या है? कलपना सीलता है और करम सोतंतरता है तो जितने भी पसुपक्षी सरीर बने उसमें किसी में भी कलपना सीलता के अनुसार करम सोतंतरता हो नहीं सकती वो डिजाइन नहीं बनी, तो अलग-अलग डिजाइन बनती गई, बनती गई, बनती गई, बनती गई, ऐसा डिजाइन बनते, बनते, फिर उसमें मानों सरीर का डिजाइन बन गया, क्यों? क्योंकि अस्तित्व में जीवन था, पूरा अस्तित्व प्रयोजन के साथ है, अस्त इस सरीर में भी बहुत सारे सरीर बनते गए अस्तित्य में सोध होता गया जीवन चलाया जीवन चलाया लेकिन जीवन अपने को व्यक्त नहीं कर पाया पूरी तरह व्यक्त नहीं कर पाया तो मानव सरीर बना जिसमें पूर सम्रिध मेधस होता है और सरीर की डिजाइन एकदम पर्फेक्ट डिजाइन है, जितना चाहे कर्म कर सकता है, तो समझ करके जी सकता है, ऐसा सरीर अस्तित्व में बना, ये पसुपक्षी सरीर के बाद, ऐसे सरीर को जीवन चला करके प्रमाडित हो सकता है, ऐसी संभावना अभी तक बनी हुई है. और अगर एक ब्यक्ति प्रमाडित हो गया है, अगर नागराज जी बोलते हैं मैं प्रमाडित हो गया हूँ, या और भी कोई महापुरुस प्रमाडित हो गया है इस सरीर को चला के, तो सम्भावना क्या बनती है, हर मानों, हर जीवन ऐसे सरीर को चला कर अनुभो संपन प्रमा जीवन कोई भी जीवन ऐसे शरीर को चला करके भी अनुभो संपन नहीं हो पाता प्रमाडित नहीं हो पाता अर्थात कल्पना सीलता और कर्म सतंत्रता की तृपती नहीं हो पाती तो अस्तित्त में अगले डिजाइन की आवसकता होती लेकिन अभी तक चुकि इसी सरीर के और जीवन मानों सरीर को चला कर अनुभो संपन हो सकता है प्रमाडित हो सकता है मेरा क्वेस कहाँ पर निजी यह पसोपक्सी और मानों का सरीर नहीं था पहले तो उसके पहले जीवन था हां यही तो मजे की बात है जीवन रहता ही है जीवन भी था पहले बोले ने कि यहां पर तीन चीजे लिखा था एक नित्य वस्तु रहती है अस्तित्यों का मतलब क्या है एक नित्य वस्तु जिसको व्यापक के रूप में पहचाना इस्पेस के रूप में पहचाना दूसरी अमर वस्तु जिसको जीवन के रूप में पहचाना और तीसरी अभिनासी वस्तु जिसको पदार्थ के रूप में पहचाना तो अस्तित्यों का मतलब ये तीन सच्चाईयां तो है ही है तो जीवन भी है ही जीवन है इसलिए जीवन को तो जीवन के होने का प्रयोजन है इसलिए जीवन के होने के जीवन अपने प्रयोजन को पा ले इसके लिए मानव शरीर की आवसक्ता थी तो अस्तित्त विधी से रचना क्रम में ये रचना क्रम है इसको रचना क्रम बोलते हैं कि इसी करम में रचना हुई है कोई भी धर्ती विक्सित होगी इस धर्ती पर हम ढूटने जा रहें क्या ढूटने जा रहें मंगल ग्रहिप क्या ढूट रहें पानी धूट रहें क्यों मिलते ही आगे कि विकास की संभावना बनती है, पानी नहीं है, तो वहाँ कोशिका का प्राण कोशा होगी ही नहीं, तो पदार्था वस्था में केवल धर्ती रहेगी, तो केवल पदार्था वस्था में जो धर्ती है, वो धर्ती पूर्ड नहीं है, अपूर्ड है, कोई भी धर्ती पूर्ड कब होती है, जब उस पोधों की परमपरा हो गई है यह पून्ड है पाउस्टी पेण पौधा में यह ताकत है अपने जैसा ही पेण पउधा बहुत सारह पैदा कर सकता है परंपरा है पसुपक्षी की भी परंपरा है क्योंकि हर पसुपक्षी अपने जैसा पसुपक्षी पैदा ही कर सकता है परंपरा है मानव में सरीर के रूप में परंपरा है लेकिन जीवन प्रमाडित होने के रूप में नहीं हो पाया तो जब ऐसा हो जायेगा कि एक परिवार में समाधान समपन लोग और सम्रिध लोग रह रहे हैं परिवार में कोई बच्चा आता है तो ओ भी 12-13 साल 14-15 साल के उम्र तक अनुभो संपन हो जायेगा और फिर प्रमाडित होने में लगेगा फिर उसके बच्चे होंगे, वो भी पंदरा साल अठारा साल के उम्र तक अनुभो सम्पन हो जाएंगे फिर वो प्रमाडित होने में लग जाएंगे, तब मानो परंपरा इस धर्थी पे होगी जीवन के रूप में, जीवन जागृती के रूप में नहीं है, उसके लिए प्रयास हो रहा है, हम ही कर रहे हैं, बहुत सारे लोग करी रहे हैं, अलग-अलग नामों से, लेकिन सत्य वस्तु के रूप में इस content में आया है, जिसको हम सीधे सीधे अध्यन कर सकते हैं, बिना किस अध्यन कर सकते हैं, ऐसा इस content की खूबसूरती है, मैंने बहुत सारा, बहुत सारे पापड बेले हैं, बहुत सारे परमपराओं को समझा है, देखा है अपने सनातन परमपरा, ब्रामण परिवार में पैदा हुआ, रामचरित मानस घर में रखा ही रहता है, और केवल जो तात्विक ज्यान है, उसके लिए और किताबे होती हैं, आप नाम सुने होंगे, मानस गुडार्ध चंद्रिका, मानस पीउस, यह पूरा 11-11 खंडों में 22 किताबे हैं, और सब मेरे घर में पढ़ी रहती हैं, बाबा जी को अच्छी लगती थी, बाबा जी हमसे बोलते पढ़ो, मैं भी पढ़ता था, पढ़ते पढ़ते मुझे उसका तात्विक ज्यान भी हो गया, सत्य वस्तु पकड़ में नहीं आती थी, तो मैं कहीं ठीक नहीं पाता था, लेकिन इस कंटेंट के साथ मैं लगातार 11 साल से ठीका हुआ हूँ, क्यों? क्योंकि इसमें सत्य व रचना, पूरा अस्तित्व, प्रयोजन सहित है, प्रयोजन पूर है, यह सारी रचनाये किस प्रयोजन से हुई, पसूपक्षी शरीर इतने सारे क्यों है, क्योंकि पहले कोई शरीर बना, फिर कोई शरीर बना, फिर कोई शरीर बनाया, जीवन चलाया, जीवन चलाया, जीव अधादमी हो गया तो मानो शरीर ही सबसे परफेक्ट शरीर हुआ और उसका मेधस भी पूर्ण सम्रिद्ध हुआ कि जीवन उसके माध्यम से सरीर को चला कर मनाकार को साकार और मना स्वस्तता को प्रमाडित कर सकता है ऐसी संभावना बनी इसके लिए मानो सरीष धर्ती पे बना प्राकृतिक स्रम के कारण प्रकृति में स्वता स्रम चला और ये कितने साल चला तो गिन के भी कोई फायदा नहीं है देखिए, देखिए, सरीर है, हम जब तक सरीर मूलक सोचते हैं, सरीर मूलक जीते हैं, तब तक हमारे ध्यान में टाइम रहता है, जब कि अस्थित्व समय से मुक्त है, जो चीज नित्य है, उसमें समय का कोई मतलब ही नहीं है, अभी भी जो हमने टाइम बनाए है, कैलेंडर बनाए है यह एक्जिस्टेंशियल नहीं है यह हमने बनाया है अपने सुविधा के लिए हमारे टाइम बनाने के कारण थोड़ी धर्ती घूम रही अपने अक्ष पे नहीं जी धर्ती 24 गंटे में घूमती है ऐसा नहीं है धर्ती अपने अक्ष पे घूमती ही है हमने उसको 24 गंटे में बाट दिया है क्योंकि हमको अपने बहुत सारे काम करने रहते हैं तो time एक सुविधा है, अस्तित्व में time नहीं होता है। तो जब जब धौतिक पदार्थ पर हमारा ध्यान जाएगा, तो फिर limit में जाएगा, समय पर जाएगा। जैसे ही चैतन्य वस्तू पे हमारा ध्यान जाएगा, जीवन अमर है, इसलिए जीवन को कोई जल्दबाजी नहीं है, जीवन स्वहम में कब होगा, और एक लाग साल बाधी होगा प्रमारी तो क्या दिक्कत है, क्योंकि जीवन के अस्तर पे टाइम, इसलिए जब सरीर छोड़ देता है जीवन, तो आपको लगता होगा कितने दिन में फिर सरीर चलाने लगता है, कोई मतलब भी नहीं है, सरीर छोड़ते ही टाइम का कॉनसेप्ट ही कतम हो जाता है, जब मिलेगा चलाएंगे, अभी चलाने का प्रियोजन इतना ही है, कि सरीर के माध्यम से आहार निद्रा भय प्रजिनन करेंगे, धीरे धीरे पता चलता है नहीं, सरीर का माध्यम, सरीर जो है उसा माध्यम का माध्यम है, अहार निद्राभय प्रजनन का माध्यम नहीं है, तो सरीर मूलक सोच, भौतिक मूलक सोच, ये हमको लिमिट करती है, जबकि अस्तित्व नित्य है, नित्य है, नित्य है, हमेशा है, हमेशा है, जीवन अमर है, अमर है, अमर है, जो चीज अमर है, उसको टाइम का क्या मतलब है कौन सी हडबडी है, तो चुक्कि हम सरीर केंद्रिश सोचते हैं, तो हमको लगता देखो जी 45 साल उमर हो गया, अभी यह नहीं किया, अभी वो नहीं किया, अभी तो बेटे की पढ़ाई नहीं हुई, अभी तो बेटी की साधी नहीं हुआ, अभी तो उसको नोकरी नहीं किया अभी उस जमीन में कुछ नहीं किया तो सरीर के इंद्रिश सोच है यह तो हमारा सरीर के इंद्रिश सोच का परिडाम है टाइम लोग पूछते हैं कितने दिन में समझदार हो जाएंगे आपको क्या लगता है तो हर मानों अपनी आत्रा के साथ है तो हर मानों के लिए टाइम अलग अलग है कोई उंगली रख के नहीं कह सकता कि आप आठ साल लगिये दो साल लगिये और समझ जाएंगे आप आठ साल लगे समझ जाएंगे कोई ज़रूर नहीं है अगर इस उमर में ध्यान चला गया तो एक दो साल में समझ जाएंगे लेकिन ध्यान लगा हुआ है तो नहीं लगा हुआ है तो आप जैसे हम लोग पूछते थे हाजी माइक दीजिए हम लोग आदरडी नागराजी से पूछते थे जब आपके से आपने बोला कि आत्मा अमर है जी जीवन अमर है तो जीवन का कभी तो अंत आएगा नहीं आएगा तो जिसको मुक्ष मिला वो क्या चीज है बुद्ध जैसे जो महापूर्श हो गए जिसको हम बगवान बोलते हैं उनका मुक्ष हो गया या प्रभु में विलन हो गया तो वो चीज क्या है वो कंटेंट अभी आने वाला है लेकिन फिर भी बोलते है तो हम जब कह रहे हैं कि जीवन अमर है तो उसके पिछे का तर्क क्या दे रहे हैं कि अक्षय बल अक्षय सक्तिसंपन है इसलिए अमर है मन बुद्धी मन बृत्ति चित्थ बुद्धी आत्मा यह सारे अक्षय बल है क्योंकि मेरे में कल्पना सिलता अच्छय है इस आधार पर तर्क बनता है मैं चाहे जितना विचार कर सकत और कल्पना का ही नाम है जीवन में ही कल्पना होता है इस आधार पे तर्क बनता है कि जीवन अमर है क्योंकि अच्छे बल अच्छे सक्टी संपन्न है फिर बोल रहें मोक्ष क्या है तो इक्षा विचार आसा बंधन से मुक्त होना इक्षा विचार आसा बंधन से मुक्त होने का मतलब ही है साथ छाद कार बोध अनुभो संपन्न हो जाना तो मेरे में सुक के निरंतरता हो जाती है तो मेरे में जब सुक के निरंतरता हो जाती है तो अब मुझे मैं समझ लिया है सुविधा में सुख है अहार निद्या भैप्रजनन में है इसलिए मैं बार बार सरीर को चला रहा हूं ऐसा करते करते मैं समझ जाता हूं तो समझ की स्थिति का मतलब है हुआ मैं अनुभो संपन हो गया प्रमाडित हो गया तो मैं आनंद की स्थिति में आ गय अब मुझे सरीर चलाने की आवसक्ता ही नहीं है, अब मैं सरीर चलाओंगा, अपने मौज के लिए चलाओंगा, मन करेगा चलाओंगा, मन करेगा नहीं चलाओंगा, वह यही तो सतंदता है, अब सरीर मेरे लिए बाध्धता नहीं है, तो मोक्ष की स्थिति यहाँ पर इस content में उसको कहा जा रहा है कि मैं अनुभो संपन हो गया और उसको प्रमारित भी कर लिया अब मैं जागरित हो गया जागरित हो गया अब सरीर की कोई आवसकतार रहने जाती तो जीवन लेकिन बनाई रहता है नित्य के साथ व्यापक उसका अनुभो कर लिया उस अनुभो के साथ बना हुआ है उसके खतम होने की आवसकता ही नहीं है तो जनसंख्या बढ़ने का यह भी कारण है क्या कि सब को सरीरी चाहिए चलाने के लिए जागृत लोग रहे जागृत जीवन रहे जिनको शरीर नहीं चाहिए सबको सरीर चाहिए आर निद्राभै प्रज्टन के लिए हां जी उधर दिजे माइक डिए मायग सर आप जो बता रहे मैं याई तो मैं ये प्रशन पूछना चाहता हूं कि मानव जो है वो भगवान की स्रिष्ट रचना है तो एलियन्स जैसी कोई चीज है क्या है एलियन क्योंकि उस पर फिल्में भी बनी है बहुत सारा लिखा गया है बहुत बढ़िया जब अनंत धर्तियां है जब अनंत धर्तियां है तो संभावना ही है कि किसी धर्ति पर और भी माना होंगे हो सकता कोई धर्ति पर जागरित परंप्रा भी हो तरक तो यह जाता है ना कि धर्ति पर चार अवस्थाएं हैं तो वहां माना होगा माना होगा तो जीवन ही चला रहा होगा जीवन चला रहा ह तो क motherfuck the को धरती हम से आगे हो यानि उसका मानों की परंपरा भी आगई कि यहांने मानोफी परंपरा भी आगई हो झा तो ऐसी हिंद 되지ंड गोलते हैं उनको यहीं बोलते हैं कि मौती अव्हां को अपी तो हो सकता हुसका नाग मुँं हमारे जैसे न हो ठीक है लेकिन डिजाइन होगी तो आदमी के ऐसी होगी हाथ होगा पैर होगा मूँ का कार अलग होगा तो इसी धरती पर बहुत तरक मानों का मूँ दिखता ही आपको तो सर इसका मतलब हुआ कि जीवन आत्मा अपने साथ सारे संसकार को साथ में लेकर चलता है हाँ जी हर जीवन का जी संसकार में जो गुड़ात्मत परिवर्तन हुआ है तो इतना सुक्षमा है तो फिर वो कहां पर रहते हों कि संसकार एक्चली संसकार में परिमार्जन जैसे कुछ बोज नहीं होता संसकार ना अब इसको एक एक्जामपल से समझते हैं क्या है happiness curriculum बनाते बनाते ने एक्जामपल बहुत ध्यान में आ गये हैं जैसे मान लीजिए इस हाल में जितने सामान की जरूरत है उतना हो गया जैसे इस सीविर चलाना है इसमें बोर्ड थीन चाहिए प्रोजेक्टर चाहिए गद्दा चाहिए चद्दरे चाहिए तकिया चाहिए कुर्सी चाहिए माइक चाहिए तो अब जो लोग ब्वस्था में लगे होंगे वो ला रहे हैं तो कभी सामान जादे हो गया और गया तो बोले नहीं इसको हटा दो इतना ही गया जैसा करते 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 यह हुआ अब जितने सामान की जरूरत है उतना इस हाल में हो गया, अब न कम है न जादे है, क्या है, न कम है न जादे है, लेकिन हाल सजा नहीं है भी, गद्दे उस कोने में हैं, कुर्सियां यहां सारी खड़ी हैं, माईक उस कमरें पड़ा हुआ है, बोड ऐसे लिटा के यहां रखा हुआ है, सामान तो है इसी हाल में है, लेकिन सज नहीं है जहां जिसकी जरुर्थ है वहां लगा नहीं है तो हम सिवर शुरू नहीं कर सकते हैं तो क्या करेंगे अब आगे क्या करेंगे सामान को व्यवस्थित करेंगे तो सामान उतना ही है व्यवस्थित नहीं हुआ है तो जो जीवन है उसके अंदर जो संसकार का परिमार्जन का मतलब इतना ही है कि जितना उसके अंदर सामान है क्रिया है वो व्यवस्थित नहीं हुई है तो संसकार परिमार्जन कईतने ही मतलब है वो वेवस्थित हो जाता है तब बोलते हैं हाँ जी अब बढ़िया हो गया अब सिविर चल सकता है तो जीवन में संसकार परिमार्जन होता है संसकार बढ़ता नहीं है बढ़ता खटने वाली चीज नहीं है तो मेमरी नहीं जाती है हां संसकार सेन न लें एक memory इस इस सरीर र्यात्रा की memory अगले सरीर र्यात्रा में memory तो memory की आवसक्ता नहीं पढ़ती क्योंकि memory memory की जरुवत अगले सरीर र्यात्रा के लिए नहीं अब अगर होगी भी तो आप ролi ये व्वैश्ठा है तो जीवन में जो संसकार परिमार्जन हो जाता है जो विवस्तित हो जाता है वो अगले सरीर यात्रा में साथ में जाता ही है तो संसकार परिमार्जन होता है, संसकार में बढ़ोतर ही नहीं होता, क्योंकि जीवन के अंदर तो फिक्स है, दस क्रिया ही है, चाहे वो भ्रमित है, चाहे जागरित है, है उसमें दस क्रिया ही, यही क्रिया पूर्णता होनी है, क्रिया पूर्णता ही होनी है, कि दस क्रिया पूर्ण हो जाए उसके लिए अंदर संस्कार परिमार्जन है यानि केवल गद्दे को ठीक जगा बिछाना है बोड को ठीक जगा लगाना है माइक को ठीक जगा रखना है कैमरे को ठीक जगा रखना है प्रोजेक्टर को ठीक जगा रखना है जिससे कि हाल में घुषते ही आपको भी अच् गीता में बोला है ना कर्मसिद्धान्त का अनुभव हो जाता है तो मुल्य पूर्वक जीता है मान लो कि कोई नियम पूर्वक जी रहा है तो क्या उसका मुक्ष हो जाएगा मुक्ष हुआ है तभी नियम पूर्वक जी रहा है और क्या मैं एक दिन बोला था मुक्ष पूर्वक ही जीता बनता जीते बनता है किस से युक्त हो गया इसको दूसरी बार जन्दम लेना पड़ेगा वो बोलते हैं उनको दूसरी बार जन्दम लेना पड़ेगा अगर अनुभव संपन नहीं हुए हैं तो लेना ही पड़ेगा क्योंकि जीवन का प्रयोजन अनुभव संपन होना दस्क्रियापूर्ण होना अगर अनुभव संपन नहीं हुए अनुभव संपनता का मतलब ही मोक्ष है एक्षा विचार आसा और जागृती परंप्राव तो मैं पहले बोल दिया जो आपका रहें जनम नहीं लेना है वो पहले बोल दिया अगर मैं प्रमाडित भी कर चुका अपने अनुभाव को जो कुछ भी समझा था उसको जी के प्रमाडित भी कर दिया तो कोई जरूरी नहीं है मैं सरीर चलाओं फिर मेरी मौझ है तब मैं सरीर चलाओंगा भी तो समाज के लिए चलाओंगा अपने लिए आवसक्ता खतम उसी content पे आते हैं चलिए उसी content पे आ जाते हैं क्योंकि तब प्रस्ण उत्तर सेटल होगा तो अभी ये क्या बात थी अस्थित्य को देखा कि अस्थित्य प्रयोजन के साथ है अस्थित्य में जितनी रचना हुई है वो प्रयोजन के तहत हुई है क्योंकि अस्तित्य प्रयोजन विहीन नहीं है, अस्तित्य में सारी रचना प्रयोजन के साथ हुई है, इसलिए बहुत तरह के सरीर बने हैं, क्यों? क्योंकि अन्तत्य मानों सरीर बनना था, क्यों? क्योंकि जीवन अस्तित्य में उपलब्ध था, जीवन जागरित होना चाहता है, श्रम से बना है, एक विकास करम में बना है, इसको रचना करम भी बोलते हैं, इसी को विकास करम भी बोलते हैं. हलो? हाँ जी, कहां पर? हाँ. जब मनुष्य का जर्णवा नहीं होता है तब भी झीवन होता है तो उस वक्त वो जीवन की स्वरुप में होता है का होता है यह तो लंच के पहले हुआ थोड़ा सा जीवन वहीं राता है कहीं जाता आता थोड़ी है सबी जीवन अलग-अलग है हाँ अलग-अलग है तो वर्ल्ड की पॉप्यूलेशन है मेरे इसाब से 2000 साल में 6 अबज होती थी आज 8 अबज हो गई तो 2 अबज वो जीवन का थे उस वक्त अभी 2 अबज जीवन आ गए तो यह मेरा सवाल है अरब बोला है ना दो अरब हाँ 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 जी आज हाँ और अब मतलब मतलब है अबज मने अरब हाँ अरब ए रहे यह जीव पॉप्यूलेशन ति अच्छा हब वर्ल्ड की पॉप्यूलेशन 8 एक मिलियन हाँ 600 करोन थी अब 800 करोन हो गई है हाँ हाँ तो तो सरीर बने है ना दोजार की साल में वह 20 अबज जीवन कहा थे वह जीवन ऐसे ही थे अस्तित्में इसी हाल में करोनों होंगे क्या दिक्कत है देखे जीवन बहुत ही सुक्षम है ना उसको कोई बहुत जगह जीवन का मतलब जीवन बन गया थोड़ा सा यह होता ने जीवन बनगया जीवन भी है परमाडू भी है पदार्थ भी है और इसलिए बोला कि अस्तित्व में नित्य वस्तू है अमर वस्तू है और अभिनासी वस्तू है मतलब व्यापक है जीवन है और परमाडू है बन गया से लगता है एक जीवन भी बना है फैक्टरी में कहीं जीवन है उपलब्ध है कितना है तो देखिए सरीर के माध्यम से जीवन प्रमाडित होना चाहता है उसके लिए सरीर को चलाता है और अगर अगर जीवन प्रमाडित नहीं होता रहा तो जनसंख्या बढ़ेगी और क्या होगा लेकिन प्रमाडित जीवन निकलते रहे उनको सरी शरीर चलाने की आवसक्ता ही नहीं पड़ेगी, इस्तिर हो जाएगा, इसके लिए फर्टिलाइजेशन की ज़रोत पड़ती है या अपने आप उत्पन होते हैं, वो अक्षे बल अक्षे सकती संपन है, मतलब जिसके पास जिसका बल और सकती खतम ही नहीं होता, कम ही नहीं हो तो इसको क्या फर्टिलाइजर लगेगा, क्या खाना लगेगा, तो जीवन के लिए खाना पीना नहीं है, वो भाव है, भाव रूप में है, शरीर के लिए खाना पीना है, तो 600 करोण जनसंख्या थी, आगे 800 करोण जनसंख्या है, आगे 10-100 करोण हो जाएगी, जीवन तो ह बहुत हैं इसको अध्यान में जाते हैं तो और इसपष्ठ होता है जब जीवन के स्वरूप पे पूरी चर्चा करते हैं तो और इसपष्ठ हो जाता है तो जीवन कितना रहेंगे धर्ती पे जितना जाव सकता रहेंगे उतना रहेंगे मतलब अस्तितों में सब कुछ प्रियोजन के रूप में ही है तो जीवन भी प्रियोजन सहीत है मैं वो बोल रहा हूँ कि जंगल में शेर और बाग उनकी संख्या और हिरन की संख्या हीरन जाद संक्या में बढ़ते आए और शेर और वो कम संक्या में तो वो नियंतरन कौन करता है स्वता नियंतरन है स्वता नियंतरन है अच्छा अच्छा नेचुरली नेचर में सब कुछ नियम यहां लिखा था नियम नियंतरन संतुलन नियम है नियम ही नियंत्रण है उसके कारण संतुलन बना हुआ है यह सही बात है हम कहते हैं कि बाग हीरन को खाता है तो अगर बाग हीरन को खाता है तो किसकी संख्या कम हो जानी चाहिए है हिरन की, लेकिन बाग हिरन की संख्या खत्मी नहीं वह रही है, पर्याप्त है, बाग की संख्या कम है, अब देखें नेचर में नियंत्रण, कि बाग की संताने कम पैदा होती है, और हिरन की जादे होती है, क्योंकि बाग उनका आहार है, तो नेचर में उनका आहार वो कोई अलग चीज है जो नियंत्रित करती है नियंत्रित मतलब फिर वही जाता है ने फिर वो चीज जो है उसको कौन नियंत्रित करता है स्रिष्टी का जो संचालन करता है ऐसी तरस तो स्रिष्टी का जो संचालन करता है फिर उसका संचालन कौन करता है फिर प्रस्ण आगे बढ़ जाएगा इसलिए तर्क क्या कहता है कि पूरी स्रिष्टी नियम से है नियम से है नियम स्वयम में नियंत्रण ही है और नियम नियंत्रण पूरवक संतुलन है और क्या नियम नियंत्रण पूरवक संतुलन है पेंड बढ़ता है उसमें फूल आता है फल आता है वो नियम है वही नियम है लोहे के परमाडू लोहे के पास आते हैं आप देखिये ना जहां लोहा मिलते हैं एक ही जगह मिलता है अगर ऐसा थोड़ी है कि 100 ग्राम लोहा गुजरात में मिलेगा फिर 100 ग्राम एंपी में मिले तब कौन लोहा निकालेगा तो सारे लोहे के जो परमाडू है वो लगभग एक जगाई कठा होते हैं सारे अलुमिनियम के सारे चांदी के सोने के हीरे के मतलब देखिए ब्यवस्था वो प्राणि में जीवन है प्राणियों में जीवन है प्राणि मतलब पशु पक्षी ना उनके शरीर को जीवन ही चलाता है तो वो जीवन और मानव का जीवन दोनों डिफरेंट है एक ही है कोई अंतर नहीं है तो पशु जीवन भी मानव बन सकता है बिल्कुल आप लेटेस् तो जीवन पशु भी बन सकता है उसकी मर्जी है जादे संभावना तो नहीं लगती जैसे अगर देखेंगे तो जिसको बढ़िया रसमलाई रस गुल्ला खाने को मिल जाए वो क्यों खाण खाने जाएगा मतलब ऐसा संभावना कम लगता है कि मानो सरीर मानो सरीर को चला चु को अगर चला लिया है तो मानो सरीर को ही चलाएगा लेकिन किसी का मन ही कर दिया तो आप क्या करेंगे हाँ मेरा मन ही कर दिया मैं हिरन का सरीर चलाओंगा हाँ जी माइक दीजिए हैं हेलो हाँ तो अ प्राणियों नवाग न बदा निया हुथ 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 पर है एक बार बताएंगे मतलब मैं सुन समझ नहीं पाया ठीक से वानी बाई हिंदी में वानी बाई हिंदी में कि जी इसको अच्छा फिल नहीं हुआ है तो अभी वो मनुश्य में आ गया इसी वो 500 करोड से 500 करोड बनीश्य होगा ठीक है मतलब ऐसी कलपना दोड़ी सकती है मानो कलपना सील है कलपना दोड़ा सकता है कि तीक थे तो देखिए मूलता है मानों तो सहकाहारी एसा दिखता है मतलब सहकाहारी दिखता है रहा है लेकिन नीयम देखिए मानों के लिए सहकाहार आसान है या मानसा हार आसान है तो अगर मानसा हार आसान था तो मानसा हार ही करता रहता हो क्योंकि शुरू में तो मानसा हार ही करता था लेकिन एक दिन और चर्चा हुई थी कि सिकार करना आसान नहीं था जानवर को मारना आसान नहीं था और मार दिया तो उसका चंब्डा उतारना आसान नहीं था उसको खाना आसान नहीं जब तक आग की खोज नहीं होई थी तो इसलिए वो कठिन काम था तो आदमी आसान काम चुना तो इसको खेती की पहचान हुई तो उसको लगा अब आराम है अरे खेती मिल गया उगाओ तो आसान काम की तरफ आया तो ऐसा लगता है कि साकाहार आसानी सुपलब्द हो सकता है अब चुकि हम जानवरों की भी खेती करने लगे हैं इसलिए मांसार भी आसानी सुपलब्द है में मुर्गा फारम बकरा फारम इस सब करने लगे ठीक है हाँ जी आगे बढ़े है ऐसे प जब इस कंटेंट तो जब मैं आदेडी नागराजी से कहते थे कि आपके साथ बात चीत करते हैं तो बहुत अच्छा लगता ये कंटेंट लेकिन जैसे ही घर जाते हैं उसके बाद जीने में नहीं आपा रहा है तो क्या उत्तर देते थे बोलते थे कि देखो आपको क्या चीज अच्छी लगती है उसको कैसे आप निकालोगे कैसे पता लगा होगे कि ये चीज आपको अच्छी लग रही है यह content हमको अच्छा लग रहा है इसका पता कैसे लगाएंगे तो हमने का कैसे लगाएंगे तो बोले जो आपका भिन्चरिया है उसमें उसको अस्थान कितना देते हो आप तो पता चला इस content को सुनने वहाँ चले गए आये तो आने के बाद एक content गायव है आधा गंटा भी time नहीं देते तो बोले तो time नहीं देते हैं तो कहां से उपलब्दी होगी कहां से इसका मतलब आपको अच्छा नहीं लगता तब हमारा ध्यान गया फिर धीरे धीरे हम time निकाले तो सुबह का time सुबह के time में कोई हमको disturb नहीं कर सकता मने किसी को भी आप तीन साड़े तीन चार बजे जगिए छे साथ बजे तक अध्यन करिए उस समय जादे तर लोगों के phone उन नहीं आते क्यों सब सोई रहते हैं लेकिन घोषळा मत कर दीजेगा हम जग जाते हैं उतने time पर ठीक है तो वो time हम लोग मतलब मैं अपना बताता हूं कि मैं वो time निकाला उस time में अध्यान करता था वीडियो देखता था कि धीरे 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 करके प्रस्ण बनने लगे शुरू में प्रस्ण नहीं नहीं बनते हैं आपके कहां प्रस्ण बन रहे थे जब content शुरू हुआ आज जीवन क्रिया पर्सों से शुरू हो गई है और जीवन से संबंधित प्रस्ण आ जा रहे हैं क्यों भाई मानो जीवन है शरीर को चलाता है ये बात तो परसों आ गई थी ना सुबह लेकिन उसके प्रशन आ जा रहे हैं क्यों जब आप ध्यान देते हैं तो आपके अंदर प्रशन बनता है ये तो प्रशनी नहीं बनता है तो जब प्रशन बन जाता था एक्चोली एक्चोली बाबाजी से आदरणी नागरा जी से बात करने के लिए आपकी पातरता चाहिए होती थी हाँ आप जाके बैठ गए कुछ मतलब नहीं वो कुछ नहीं बोलेंगे आप चुप चाप बैठे हूं भी चुप बैठे रहेंगे हमारी तरह थोड़ी एक बोलते रहेंगे अब मैं सीविर लेने आया हूं तो आप नहीं बोलने तो हम सब भी हम बोल रहें तो चुप बैठे रहेंगे आप भी चुप बैठे रहेंगे आपका जैसे ही प्रशन आएगा उसका उत्तर आना शुरू हो जाएगा तो एक्चुल हुए तो प्रशनों को लेकर मैं वहां फिर जाता था तो उसका समाधान आता था ऐसे ऐसे करके बहुत सारे समाधान होते गए उन समाधान को आपके बीच में रखी रहा हूं प्रस्ताओं के रूप में कि आपके अंदर भी प्रशन बनने सुरू हो जाएं लेकिन आपके अंदर प्रशन क्या बनने तो एक स्वयम और एक समाज समाज में परिवार भी सामिल कर लिजे, परिवार और समाज इस खांचे में हम देखते हैं मानों के प्रकार तो कुछ लोग आपको ऐसे मिलेंगे, हाजी, कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो स्वयम, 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 स्वयम समाज के बारे में कुछ भी नहीं यानि मेरी सुविधा पूरी होनी चाहिए मेरी सुविधा पूरी होनी चाहिए समाज से कोई मतलब नहीं बलकि समाज से और हडप लोग खीच लो ऐसे लोग आपके आसपास हैं बहुत हैं आप कैसे हैं दूसरा आपको ऐसे लोग भी मिलेंगे जो खुद के लिए ही सोचेंगे समाज के लिए नीट्रल हो जाएंगे सोचन नहीं करेंगे कीचेंग में लूतेंग नहीं समाज से कुछ लूटने की Nolan positive के आज के लिन्य को अच्छा बोलते हैं कि टिक टीसरा अएसे लोग जो अपने बारे में यानि अपनी भी आवस्क्ता होती है और समाज की भी आवस्कता होती है ऐसा दोनों बैलेंस बनाते हैं, परिवार और समाज का, ऐसो लोग भी दिखेंगे, अगर नहीं दिखेंगे, तो आगे हो सकता दिख जाएं, आगे क्या संभावना बनती है, अपने लिए बहुत कम, समाज के लिए ज़्यादा, ऐसी भी संभावना है, आगे एक और संभावना बनती है, अपने लिए कुछ नहीं, शरीर भी नहीं, सब कुछ जो है वो समाज, मानवी परंपरा के लिए, तो ये पांच प्रकार के मानों की संभावना है, कुछ मानों अभी हैं, कुछ की संभावना हमारे में बनती ही है, इन पांचों का नाम है, पहले वाले का नाम रखा, राक्षस मानों, हाँ, मतलब अपनी सुविधा के लिए जो दूसरों को नुक्सान पहुँचाए, छती पहुँचाए, मार पीट के, हड़प के, सोसन करके, कई लोग हाथ पहर से नहीं मारते, बड़े अच्छे उदार से दिखते हैं, लेकिन उस सोसन कर रहे होते हैं, इनको बोलते हैं, राक्षस मानों, जो अपने लिए तो जीते हैं, लेकिन समाज का कोई उनको, समाज के प्रती बिल्कुल ही नूट्रल होते हैं, उनको बोलते हैं, पसू मानों, तीसरा, अपने लिए भी उतना ही सोचते हैं, समाज के लिए भी उतना ही सोचते हैं, इनको बोलते हैं मानो या मानवियता पूर्ण मानो जो अपने लिए कम आवसक्ता हो जाती है मेरी आवसक्ता कम हो गई है मतलब मेरे लिए जो है जरूरी उतना ही है मेरा बाकी समय और स्रम और मेरा जो सुविधा है यह समाज के लिए है, इसको बोलते हैं देव मानो, इन्ही को देवी देवता बोलते हैं, और जिनको अपने लिए कुछ भी नहीं चाहिए, यहां तक किस सरीर भी नहीं चलाना है, जीवन रूप में ही प्रेरित करना है, प्रेरणा प्रदान करना है, जैसे हम सभी कोई काम कर होते हैं, तो कभी कभी लोग लगता है कि मेरे में कहीं से प्रेरणा आई है, तो जीवन भी भाव है, दूसरा जीवन भी भाव है, तो प्रेरणा आती है, उस रूप में होते हैं, इनको बोलते हैं दिव्य मानो, इन्ही को मोक्ष बोलते हैं, मोक्ष वाले मानो, यह पांच प्रकार के मानों की संभावना है आप अपना अपना देख लेजिए आप कहा है हमको मत बताईएगा अपना देख लेजिए अपना देख लेजिए हाजी और ये जो राक्षस मानों है जिनको राक्षस मानों इन दोनों को मिला करके आ मानों बोलते हैं और इसको मानो बोलते हैं और इन दोनों को मिला करके अति मानो बोलते हैं अति मानो मानो से उपर मानो से स्रेष्ट तो यह जिनको हम राक्षस मानो बोल रहे हैं यही वास्तों में जिन्दा भूत प्रेत हैं तो मेरे अपने चवाली साल के उम्र में जिस भूत प्रेत के बारे में सुना था वो तो नहीं मिले लेकिन ये वाले भूत प्रेत हमेशा मिले आज भी उपलब्द हैं तो जो भाया मोक्ष वाली स्थिती बोल रहे थे उनको दिव्य मानव बोलते हैं जिनको अपने सरीर की भी अवावा सकता नहीं है अब उनका सब कुछ मानवी परंपरा के दृष्टी में है मानवी परंपरा स्थापित हो जाए जिससे जीवन प्रमाडित होते रहें इसके लि हैं जो की अपने लिए आवसक्ता बहुत नहीं रहती सरीर है सरीर चलाएंगे लेकिन और आवसक्ता है कम रहती है और जो हमारे पास है भी सुविधा जरूरत ज्यान समझ वो समाज के लिए है ऐसी दृष्टी के साथ होते हैं उनको देव मानव बोलते हैं उनको देवी दे पास अभी मेरा तो क्या सुनना चाहते हैं आप अप उत्तर दे रहें उनका अच्छा उत्तर भाया दे रहें देखिए कुछ हाजी माइक दे दीजे एक और माइक है एक माइक तो आप पकड़े रही है क्योंकि संबाद कैसे होगा एक्छुली में संबाद तो शायद नहीं कर पाऊंगा लेकिन जो समझ पड़ी है मिन्स साथ दिन में उसको बता रहा हूं पहला प्रशन था उनका पहले जब ओ बोले दब की जीवन मिन्स तो मुझे समझ में आए तब तक तो जीवन कैसे की कोई रूप नहीं है वो सभाव है हम तो तो अनयन्ड है मिन्स कोई इसका रूप नहीं है तो हम उसको एपको शाय नहीं कर सकते कि यह है यह यह है यह जीवन था यह जीवन था लेकिन जब सोचते हैं हम जैसे कि राम अवतार मिंस वो जीवन था उसका आज भी वो सब मानते हैं कि चलो यह जीवन है मिंस राम जो जी रहे थे वो जीवन है उसके उसके रास्ते पर चलो गांदी जी के रास्ते पर चलो वो सब जीवन ही है वो अच्छे जीवन है और जो नहीं लोग मानते वो ब्रहमीत है एक्चुली वो जीवन ही है जीवन का कोई ऐसे दुसरी तरह से देखा जाए तो दिखता ही नहीं कुछ यानि बढ़िया है तो मैं जो मेरा जो आपने जो पूछा था तो मैंने एक जीवन देखा है सवभाग राज जी समाधान समरिधी पूरवक क्योंकि मोक्ष का मतलब क्या हुआ समाधान समरिधी पूरवक जीता हुआ जीवन तो मैंने एक जीवन देखा है यह मेरा सवभाग है कि मैं उनके साथ लगातार स्वामी जी देखे है अनू भी देखी है तो जो देखी है राम कुष आगे लगाया है ध्रया वास यिसाहिए घ्राजर जाहां प्रम रहते है राम को अगर हactiv अगर देखा व्हान तो मैं देखूंगा तो मैंने राम को नहीं देखा है लेकिन मैंने नाग राज जी को देखा है आने वाले समय में अगर ऐसे जागरित मानो परंपरा आ गई तो हर बच्चा ये उदाहरन लेकर खड़ा होगा कि मैंने जागरित जीवन अपने घर में देखा है मेरे पिता जी है मेरे माता जी है मेरे बाबा जी है क्योंकि ये संभावना बनती है जागरित मानो परंपरा की उसमें हर बार में नहीं देखा जिनको भी देवी देवता सुना है हमने सुना यह जिनका नाम आप ले रहे हैं लेकिन आदर्डी नागराज जी को हमने समाधान समरिद्धी पूर्वक जीते हुए देखा है मतलब क्या जबर्दस्त मानो एक ही कारक्रम पहली बार गये वही बात दूसरी बार गये वही बात तिसरी बार गये वही बात हमें आकरशन क्या हुआ क्या आदमी है एक ही कारक्रम एक ही ओजना एक ही कारक्रम एक ही ओजना इतनी कंसिस्टेंसी एक आदमी के अंदर इतनी तब पताजला जी मानवियता पूर्ण जिंदगी के लिए तो वही कारिक्रम है, वही योजना है, उसको ही लेके बात करना और इतना पिश्वास पूरवक करना और स्वेम समाधान के लिए उपलब धराना और सम्रिधी पूरवक जीना, पूरी जिंदगी बताया, पूरी जिं तो लेकिन उनको बाबा इसलिए हम बोलते हैं परिवार में जैसे बाबा होते हैं क्योंकि उन्होंने हमने उनको देखा है समरिद्धी पूर्वक जीते हुए समाधान पूर्वक जीते हुए आगे आने वाले समय में जिस तरह से युवा यह युवा जिस तरह से प्रस्तुति दे रहे हैं इससे संभावना बनती है आने वाले समय में आपके गाउं में मुहले में पडोस में हमारा शरीर नहीं रहेगा मैं माली जागृत परंपरा सव साल बाद truck होगी तो मेरा शरीर थोड़ी रहेगा मेरी अगली पीड़ी रहेगी उस पीड़ी में हो सकता मैं ही जीवन के रूप में सरीर को चला रहा होंगा या कोई दूसरा जीवन ही चला रहा होगा तो ऐसे मानो जागरित मानो गली-गली में होंगे क्योंकि नियम तो यही कहता होंगे होंगे क्योंकि बिना सम अनुभों के बिना बोध के हमारी त्रिप्ती नहीं होने वाली है तो मैं तो त्रिप्ती के लिए जीना चाहता हूं तो संभावना तो बनती है सर समाध जीवन के लिए कैसा जीना चाहिए क्या करना चाहिए हाँ वो बढ़िया तो जब समाधान सम्रिध्धी हो जाती है तो मेरी समाध जीवन की पातरता बनती है मेरे पास क्या क्यों कैसे का उत्तर हो जाता है और मेरा जो सरीर है इसको जिंदा बनाए रखने के लिए और सम्मन्धों के निर्वा के लिए जितने वस्तू चाहिए उसका भी मेरे पास उत्तादन का जुगार रहता है मतलब मैं उसको उपलब्द कर लेता हूँ और मेरे अंदर कोई अभाव नहीं रहता, ऐसे भाव को सम्रिद्धी बोला, तो जब मैं समाधान सम्रिद्धी पूर्ण हो जाता हूं, तब मैं समाज के लिए पात्र हो जाता हूं, समाज जीवन के लिए, नहीं तो अधूरेपन के साथ मैं समाज में जाता हूं, तो समाज मे अधूरापन ही फैलाता हूँ मैं कलेश के साथ जाता हूँ तो मैं समाज में कलेश ही फैलाता हूँ क्योंकि मेरे परिवार में ही अभी समर्द्धी नहीं आई मेरे परिवार में ही कलेश है परिवार में ही सांती नहीं है और मैं बाहर समाज में जा रहा हूँ तो मैं उस कलेश को ले के जा रहा हूँ तो समाधान समरिद्धी नियुंतम योगता है समाज जीवन के लिए लेकिन समाधान और समुर्दी हो गई फिर समाज में गई तो वहाँ क्या करना चाहिए हाँ, तो उसका content कल आएगा, लेकिन उसकी चर्चनाओं में भागिदारी करते हैं, एक परिवार से लेकर, परिवार समू, ग्राम सभा, ग्राम समू सभा, ये पूरी दस्सो पानी योजना है, मानवी परंपरा की, उसको रखेंगे कल, उसको जब उसमें देखते हैं, तो हर अ काम लिख देते हैं, चर्चा कल करेंगे, सिक्छा संसकार योजना, स्वास्थ सहियम योजना, उत्पादन कार योजना, हाँ भग, आ रहे हैं, उत्पादन कार योजना, न्याय सुरच्छा योजना, और फिनिमैकोस, योजना, ये पाँच योजनाएं होंगी जागरित परंपरा में, मतलब नियम पूर्वा का ऐसा लगता है, इन पाँचों में से किसी भी योजना में मैं भागिदारी करने के लिए जाता हूँ, और उसके लिए मेरा परिवार मुझे मुक्त करता है, कि योजनाओं की, छेत्र की, मंडल की, राज्य की, राष्ट्र की, अंतर राष्ट्र की योजना में आप भागिदारी करिए, आपकी सम्रिद्धी घर में सुरचित है, सुनिस्चित है, मतलब आपकी डाल रोटी घर में सुनिस्चित है, तो रोटी कपड़ा मकान घर में सुन खुद को पाता हूँ, उसमें भागिदारी करने के लिए जाता हूँ, तो जागरित मानो परंपरा में हर अस्तर पे पांच नहीं मंत्राले की आवसक्ता होगी, क्योंकि बाकी सारी चीजें समाधान समरिद्धी में मानो खुद हैंडल कर लेगा, तब समाज कल्यान मंत्राले क आवसक्ता ही नहीं पड़ेगी, तो समाधान समरिद्धी पूर्वक जीते हुए मानो की परंपरा में, बहुत सारे मंत्राले कम होंगे, यह पांच मंत्राले होंगे, यही मंत्राले गाओं में भी होंगे, यही मंत्राले देश के भी होंगे, और यही मंत्राले दुनिया के भी होंगे, इसकी चर्चा कल करेंगे, डिटेल, इसकी चर्चा कल करेंगे, अभी समाज में ब्यवस्था आया नहीं, अभी तो क्या हुआ, अभी क्या आया, स्वयम में ब्यवस्था, इसकी बात किया, दूसरा परिवार में ब्यवस्था, तो संबंध और मूल्य आया, उसके अस्तित्व में बेवस्था आ गया, थोड़ा सा उल्टा करम हमने किया, क्योंकि अस्तित्व में बेवस्था पहले रख देने से, फिर बाकी बेवस्थाइं स्पष्ठ हो जाती है, और प्रकृति में बेवस्था तो है ही है, पता ही है, इसमें थोड़ा सा रूप गुर्स भा वानवी परंपरा क्या होगी। बहुत बढ़िया। आपका ध्यान तो जा रहा है। अच्छा आपने चुकि समाज जीवन जी रहे हैं, इसलिए आपका ध्यान जल्दी जाता है। तो मेरे यहां, मेरे यहां उत्तर प्रदेश में एक उत्तर प्रदेश बीजेपी भारती जनता पार्टी का अध्यक्ष हुआ करते थे, आप भी उसी पार्टी से हैं न, रमा पतिराम त्रिपार्थी जी, आप जानते होंगे साइद, आज कल सांसद हो गए हैं हो, डाक्टर र देवरिया से सांसद हो गए, पिछली बार उनका बेटा था, तो बेटे ने किसी विधाय को जूता हुता मार दिया, बहुत वीडियो आप लोगे पास आया होगा, हाँ, तो वो टिकट नहीं मिला, तो उनके पिता जी को मिला, रमापति राम जी को, तो वो प्रदेश के पढ़िये, बोले नहीं, मैं तो राजनेतिक हूँ, मैं तो समाज जीवन जीता हूँ, तो हमने का देख लिजिए, तो क्या किये कि एक मानवी सम्मिधान सूत्र व्याख्या किताब है, कि जब भी मानवी परंपरा होगी, तो उसमें मानवी सम्मिधान सूत्र व्याख्या क् बोले ये देजे हमको, हमने का ठीक ले जाएए, दो महीने बाद मिले, बोले वो अपनी किताब ले जाओ, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि जब तक अब आप देखिए न, जीवन समझ में आएगा, मानव समझ में आएगा, तब तो मानवी सम्मिधान समझ में psychology के प्रोफेसर हैं, तो बोलते हैं कि हमारे लाइक क्या किताब है, हमने का आप पहले सिविर कर लेजिए, तो अब प्रोफेसर को आप बोलिए कि आपको समझ नहीं है, तो थोड़ा अच्छा उनको नहीं लगेगा, तो मैं बोला था ना, कि वकील और सिक्छक ये भ्रहमव अपने को विद्वान मानते हैं, हाँ, तो उन्होंने कहा, नहीं ने, किताब बताईए कोई अपना, तो हमने कहा, देख लिजे इतनी सारी किताबें हमारे इस गरंथ हैं, तो देखे, तो वो एक किताब है, मानव संचेतनावादी मनो विज्ञान, तो बोले, मैं इस आप की चिचैतरों मैं यह ले जाएं, हमने का हाँ भेले ले जाईए, ले गए, अब उसमें जीवन क्रिया पे, एक एक क्रिया पे, पांच-पच पेज में बात की गई है, एक-एक क्रिया जो दस क्रिया है, यह दस क्रिया, expedition क्रिया, एक-स EP referendum कर त lata है, इसप्रीया को स दीरे दीरे चीजें सपष्ठ होती हैं तब आपके लिए सरल होता है बताना उदारन रखना अब उसमें उस मानो संचेतनावाती मनो विज्ञान में वही चीज है एक सो बाइस आच्रण ले गए क्या हुआ ओभी दो तीन महीने बाद वापस कर दिये बोले कुछ पल्ले नहीं के लिए फिर रख दिया फिर पड़ा हुआ है तो एक्चुली जब तक आठ दिन में क्या होता है कि बहुत सारी सब्दों की परिभासा हमको मिल जाती है अब हम उस परिभासाम उसको देखते हैं तब हमको पकड़ में आने लगता है हम सिविर भी नहीं करेंगे हमको क्या सम जाओं लेगं किताब देजिए हम पढ़ेंगे तो किताब टो जर्सन है ना दर्सन की एक फिक्स परिभासा होती है जैसे आप बता रहे थे कि आपके पास एक content है जिसके फिक्स्व परिभासा हैं दी हुए तो अब इस दर्सन को समझने के लिए इसकी परिभासा को समन पढ तो मध्यासदर्शन को इस कंटेंट को भी समझने के लिए इसमें भी परिभासा संगीता लिखी गई है तीन हजार सब्द है उसमें उसकी परिभासा की गई है उस परिभासा को समझते हैं लेकिन कम से कम परिचे सिविर जब कर लेते हैं तो बहुत सारी सब्दों की परिभास के रूप में नहीं रखा जाता बाकाइदे उदाहरण के साथ आपको इस्पून फीडिंग कराई जाती है इस्पून फीडिंग समझ रहे हैं चोटे बच्चे को चम्मस से दूद्ध पिला जाता है गिलास नहीं उसके अंदर मुझ में लगाते हैं हां मतलब वो गिलास से करेंगे तो सब गिर जाएगा और उसके मुझ में एक भूद भी नहीं जाएगा तो चम्मस से धीरे-धीरे पिलाते हैं और उसको दूद्ध भी मिल जाता है तो क्या होता है सिविर में स्पून फीडिंग कराई जाती है तो इस कंटेंट को टुकड़ों में थोड़ थोड़ के धीरे-धीरे-धीरे-धीरे एक जाम पल लाते हैं तो कहीं पालक पनीर आता है कहीं मतर पनीर आता है कहीं कुछ आता है कहीं कुछ आता है मतलब आपका ध लीजिए तो इसलिए तो इस content को लाएंगे कल सामाननेते सिविर में एक content के वल इतना ही आता है लेकिन दस्व पानी बेवस्था भी रख देंगे थोड़ा सा उसके बाद इस content को रखेंगे तो समाज में बेवस्था पकड में आएगी समझ में आएगी तो अभी कितना content हुआ मानव निरंतर सुख पूर्वग जीना चाहता है स्विकृति के भाव में जीना ही सुख है सुख क्या है तो क्या क्यों कैसे का उत्तर होता है तो स्विकृति का भाव आता है तो क्या क्यों कैसे के उत्तर कोई साक्षातकार बोद बोले अर्था स्वीकृति का भाव बोले तो क्या क्यों कैसे का उत्तर कहा कहा मिलेगा तो मैं क्या हूँ मैं क्या हूँ क्यों हूँ कैसे हूँ परिवार क्या है क्यों है कैसे है समाज क्या है क्यों है कैसे है प्रकृति क्या है क्यों है कैसे है और अस्तित्व क्या है, क्यों है, कैसे है, ये उत्तर होता है, तो मैं स्वीकृति के भाव में आता हूँ, तो अभी जो content हुआ है, स्वयम में बेवस्था को समझना, परिवार में बेवस्था को समझना, प्रकृति में बेवस्था को समझना भी एक क्रम में नहीं हुआ है, ल व्यापक बस्तू है, उसमें सारी इकाईयां दूबी भीगी घिरी हैं, व्यापक से कोई इकाई मुक्त नहीं है, व्यापक में ही है, और व्यापक इकाई में भी है, इकाई व्यापक में है और इकाई में भी व्यापक है, ऐसा अस्तित्व समझ में आया, अस्तित्व सहस्तित तो उसका मानवीता पुर्ण आच्रण क्या होगा उसकी भी बात को कल रखेंगे बढ़िया बहुत बढ़िया हाँ माइक में बोलो काब्या क्या लगता है समझने जीने की चीज है और आसान है कठीन नहीं है क्योंकि content ही इतना कम है देखिया ना स्वयम परिवार समाज प्रकिर्ति अस्तित्व स्विकृति के भाव में जीना स्विकृतियां क्या है मूल्य ही स्विकृतियां है मूल्य कितने है तो आपके सामने अभी 22 मूल्य आ चुके है एक तो मानो मानो बेवहार के मूल्य आये है कितने अठार है नव इस्तिती में और नव सिष्टता में गती में अठार है और जीवन मूल्य भी आपके सामने आ गया है तो मूल्य क्या होते हैं बेवहार के मूल्य मानो मानो बेवहार के मूल्य और मानो मूल्य और जीवन मूल्य और प्रकृति मूल्य तो अभी हमने क्या किया है मानो मानो बेवहार के मूल्य और जीवन मूल्य जीवन मुल्य क्या है? सुख, सांति, संतोस, आनन्द ही जीवन मुल्य है. मुल्य का मतलब उपयोगिता, तो जीवन की उपयोगिता क्या है? तो जीवन सुखी हो, सांत हो, संतोस हो, आनन्द हो, तो जीवन मुल्य. तो अभी आपके सामने, आपके सामने 22 मुल्य आये हैं, बा आप स्विकृति के भाव में आ गए लेकिन अभी क्या है ये तीस आप के सामने सूचना के वल जा रही है आप में नहीं हुई है जिस्चन हो जाएगी आप अनुभो संपन हो जाएंगे स्विकृति के भाव में आ जाएंगे तो content बड़ा नहीं है इसलिए संभावना है मानो स समझ सकता है और जी सकता है समझ सकता है और जी सकता है और सो के भी समझ सकता है तो हमारे जितने भी सिविल होते हैं उसमें गद्दे भी लगा रखते हैं तखत भी लगा रहता है कुर्सी भी लगी रहती है देखिए हम तो जीवन से बात करते हैं सरीर को सुला दीजिए लि प्रिर को सुला के रखिए लेटा के रखिए कोई दिक्कत नहीं अब बढ़िया तो आज छट्वे दिन का सिविर पूरा करता हूँ मेरी तरफ से और आप सभी का बहुत अभिननन बहुत बहुत धन्यवाद आप इतने बढ़ियां से सुन रहे हैं लगातार सभा को सजा के रखे हैं बना के रखे हैं अपनी जिग्यासा लगातार अच्छी अच्छी ला रहे हैं उन जिग्यासाओं से मैं बह झाल झाल